दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की पहली खबर है, यात्रियों की सुविधाओं के लिए बिहार में सात जोड़ी पैसेंजर स्पेशल ट्रेन फिर से चलाई जाएगी। जी हां, यात्रियों की सुविधाओं के लिए पूर्व मध्य रेल द्वारा वर्तमान में संचालित स्पेशल ट्रेन की कड़ी में और छह जोड़ी पैसेंजर स्पेशल एवं एक जोड़ी स्पेशल एक्सप्रेस ट्रेन का परिचालन पुनर्बहाल किया जा रहा है। इन ट्रेनों से यात्रा के दौरान यात्रियों को कोविड नाइन्टीन मानकों का पालन करना अनिवार्य होगा। ट्रेन में यात्रियों को स्पेशल किराया देना होगा। आपको बता दें कि जिन पैसेंजर स्पेशल ट्रेन का परिचालन शुरू किया जा रहा है उसमें Samastipur Jaynagar Samastipur passenger special train, Gaya Bakhtiyar Gaya passenger special train, Rajgir Bakhtiyarpur Rajgir passenger special train, Gaya Patna Gaya passenger special train और Jaynagar Patna Jaynagar passenger special train शामिल है। बड़ी खबर, 27 सितंबर को भारत बंद का आह्वान। भारत बंद का व्यापक असर बिहार में दिखेगा। सिर्फ आवश्यक सेवाओं को छूट देंगे, स्कूल कॉलेज सब पर असर पड़ना तय। जी हां, संयुक्त किसान संगठनों के आह्वान पर 27 सितंबर को भारत बंद का आह्वान है। संगठन का कहना है कि 10 महीने से दिल्ली में किसान डटे हुए और सरकार उनकी मांगे नहीं मान रही है। उल्टे निजी और राष्ट्रीय संपदा को बेचने पर आमदा है, इसलिए बंद का आह्वान किया गया है। दिन सोमवार का है, इसलिए लोगों को परेशानी झेलनी पड़ेगी। लेफ्ट पार्टियों का समर्थन तो बंद को है ही, महागठबंधन की पार्टियां राजद और कांग्रेस भी साथ दे रही है। बिहार में यह बंद इसलिए व्यापक होगा क्योंकि इसमें बिहार के स्थानीय मुद्दों को भी महागठबंधन ने बैठक कर जोड़ दिया गया है। आपको बता दें कि किसान महासभा के राष्ट्रीय सचिव रामधारी सिंह कहते हैं कि हमने सभी तरह के लोगों से बंद रखने की अपील की है। बिहार की बात करें तो पटना में बंदी का असर ज़्यादा दिखेगा। पटना जंक्शन से जुलूस निकलेगा और डाक बंगला चौराहों को बंद कर दिया जाएगा। बड़ी संख्या में ग्रामीण इलाकों से लोग पटना पहुंचेंगे। मसौढ़ी, जहानाबाद, बिहटा, फुलवारी आदि इलाकों में ट्रेन भी रोकी जा सकती है। सिर्फ आवश्यक सेवाओं को छोड़ने का फैसला लिया गया है। बड़ी खबर, बीपीएससी ने 555 पदों के लिए निकाली वैकेंसी। सड़सठवीं बीपीएससी के लिए 30 सितंबर से 5 नवंबर तक कर सकते हैं आवेदन। जी हां, बिहार लोक सेवा आयोग ने सड़सठवीं बीपीएससी परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किया है। 555 पदों के लिए 30 सितंबर से 5 नवंबर तक आवेदन किए जा सकते हैं। आयोग ने इसके लिए होने वाली पीटी परीक्षा की संभावित तिथि 12 दिसंबर 2021 निर्धारित की है।
आयोग के परीक्षा नियंत्रक अमरेंद्र कुमार ने बताया कि इन रिक्तियों में सबसे ज़्यादा पद ग्रामीण विकास पदाधिकारी की हैं। इसमें 133 पद है। नगर कार्यालय पदाधिकारी के 110 पद और बिहार प्रशासनिक सेवा के अठासी पद है। आप आयोग की वेबसाइट www.bpsc.bihar.nic.in पर आवेदन से जुड़ी जानकारी विस्तार से हासिल कर सकते हैं। बड़ी खबर, आज एक सौ इक्यावन पंचायतों में बन जाएगी गांव की सरकार। 10 जिलों में सुबह 8 बजे से शुरू होगी मतगणना। चौथे चरण के तिरपन प्रखंडों में आज से नामांकन प्रक्रिया भी शुरू। जी हां, बिहार पंचायत चुनाव में पहले चरण का मतदान 24 सितंबर को संपन्न हो गया। 10 जिलों के 12 प्रखंडों में हुए मतदान के बाद अब रविवार यानी आज सुबह 8 बजे से सभी जिलों के जिला मुख्यालय पर मतगणना शुरू होगी। इसके साथ ही चौथे चरण के 36 जिलों के तिरपन प्रखंडों में कल से ही नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है। पहले चरण एक सौ इक्यावन पंचायतों में आज शाम गांव की सरकार बन जाएगी। राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से मिल रही जानकारी के मुताबिक आज शाम ज़्यादातर पंचायतों के रिजल्ट जारी कर दिए जाएंगे। हालांकि आयोग की तरफ से 26 और 27 सितंबर दो दिन मतगणना का दिन सुनिश्चित किया गया है। बड़ी खबर, पटना में अब हेलो वॉरियर्स, अब वैक्सीन की दूसरी डोज के लिए आएगी कॉल। स्टूडेंट फोन पर बताएंगे दूसरी डोज का फायदा। जी हां, कोरोना की दूसरी डोज लेने वालों की संख्या कम हो रही है। अब ऐसे लोगों को बूथ पर लाने को लेकर बड़ी तैयारी चल रही है। पटना में हेलो वॉरियर्स का कॉन्सेप्ट लाया गया है। इसके माध्यम से स्टूडेंट ऐसे लोगों को फोन करेंगे जो पहला डोज लेने के बाद दूसरी डोज के समय के बाद भी वैक्सीन लेने नहीं आए हैं। एएन कॉलेज की एएनएसएस इकाई और केयर इंडिया के बीच मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन होने के बाद टेलीकॉलिंग की व्यवस्था बन रही है। एक स्टूडेंट को एक दिन में 15 से 20 लोगों को मोटिवेट कर बूथ तक लाने का जिम्मा दिया गया है। बड़ी खबर, मुजफ्फरपुर में सभी सरकारी कार्यालय परिसर होगा तंबाकू मुक्त। शैक्षणिक संस्थान के 100 गज के दायरे से भी हटाए जाएंगे तंबाकू उत्पाद की दुकान। जी हां, मुजफ्फरपुर जिले का सभी सरकारी कार्यालय परिसर अब तंबाकू मुक्त क्षेत्र होगा, जबकि शैक्षणिक संस्थानों के 100 गज के दायरे से तंबाकू उत्पाद की दुकान भी हटाए जाएंगे। बता दें चले कि डीडीसी ने मुजफ्फरपुर को तंबाकू मुक्त जिला बनाने का निर्देश दिया है। इसके तहत पुलिस और जिला प्रशासन तंबाकू के खिलाफ शान चलाएगा। बड़ी खबर, बिहार के ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूल में प्रैक्टिकल के साथ पढ़ाई जाएगी थ्योरी, पंद्रह दिन करनी होगी क्लास। जी हां, राज्य भर में खुलने वाले नए मोटर ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूल में वाहन चालकों को प्रैक्टिकल के साथ थ्योरी क्लास भी करनी होगी। यह क्लास लगभग पंद्रह दिनों की होगी। इसमें यातायात नियमों एवं चालन प्रक्रियाओं के बारे में मल्टीमीडिया प्रोजेक्ट के माध्यम से जानकारी दी जाएगी। इसके लिए प्रत्येक ड्राइविंग स्कूल में दो कमरों का पक्का क्लासरूम का निर्माण होगा। परिवहन विभाग ने ड्राइविंग ट्रेनिंग स्कूल खोलने की नियमावली में संशोधन कर कई नए बदलाव किए हैं।
बड़ी खबर, बिहार के भूमि सुधार विभाग का फैसला, अब महीने के हिसाब से होगी राजस्व की वसूली। जी हां, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने जमीन के लगान एवं अन्य करों की वसूली के लिए वार्षिक के बदले मासिक लक्ष्य तय कर दिया है। अब अप्रैल से सितंबर के बीच हर महीने पाँच फीसदी वसूली होगी, यानी इन छह महीनों में कुल तीस फीसदी वसूली का लक्ष्य रखा गया है। अक्टूबर से जनवरी तक के चार महीनों में वसूली का लक्ष्य हर महीने दस फीसदी के हिसाब से चालीस फीसदी तय किया गया है। वित्तीय वर्ष के अंतिम दो महीने फरवरी एवं मार्च के लिए कर्मियों को तीस फीसदी राजस्व वसूली का जिम्मा दिया गया है। त्योहार में बिहार आने वाले लोग के लिए बड़ी खबर, बहत्तर घंटे पहले का आरटीपीसीआर नेगेटिव जांच रिपोर्ट दिखानी होगी। जी हां, अगर आप त्योहार में बिहार आना चाहते हैं तो आपके पास बहत्तर घंटे पहले का आरटीपीसीआर नेगेटिव जांच रिपोर्ट होना चाहिए। दूसरे राज्यों में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए राज्य सरकार ने यह निर्णय लिया है। क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक में इस बात की आशंका जताई गई कि दूसरे प्रदेशों से त्योहारों में अधिक से अधिक बिहार आएंगे, इसीलिए 26 सितंबर से 15 नवंबर तक बिहार आने वाले लोगों को निगेटिव रिपोर्ट दिखाना होगा। सरकार ने निर्णय लिया है कि जिन राज्यों में कोरोना संक्रमण के ज़्यादा मामले और डेल्टा प्लस वेरिएंट सामने आ रहे हैं, वहां से बिहार आने वालों को अपने साथ बहत्तर घंटे पहले कराई आरटीपीसीआर निगेटिव जांच रिपोर्ट लानी होगी। बड़ी खबर, बिहार में जातीय जनगणना कराने के लिए पाँच करोड़ रुपए देंगे मुकेश सहनी, वीआईपी सुप्रीमो ने किया बड़ा ऐलान। जी हां, देश में जातिगत जनगणना को लेकर लंबे वक्त से बहस छिड़ी है। जातीय जनगणना को लेकर केंद्र सरकार ने स्पष्ट कर दिया कि कोई जातिगत जनगणना नहीं होने जा रही है। इस पर विकासशील इंसान पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मुकेश सहनी ने बड़ा बयान दिया है। सहनी ने कहा कि जातीय जनगणना जरूर होनी चाहिए, राज्य सरकार को अपने खर्चे से जातीय जनगणना करानी चाहिए। इसके लिए वीआईपी पार्टी राज्य सरकार को पाँच करोड़ रुपए का डोनेशन देंगे, जिसमें चार करोड़ रुपए पार्टी फंड से दिए जाएंगे, जबकि एक करोड़ रुपए वह खुद अपने निजी फंड से देंगे। आपको बता दें कि बिहार में विपक्षी दल और एनडीए में बीजेपी के अलावा बाकी सभी पार्टी जातीय जनगणना कराने के पक्ष में है। बड़ी खबर, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का बिहार दौरा 20 अक्टूबर को विधानसभा के शताब्दी समारोह में होंगे शामिल। जी हां, देश के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद अगले महीने बिहार दौरे पर आने वाले हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद 20 अक्टूबर को पटना आएंगे। राष्ट्रपति कोविंद 21 अक्टूबर को बिहार विधानसभा भवन के शताब्दी समारोह में शिरकत करेंगे। राष्ट्रपति के दौरे को लेकर बिहार विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा ने जानकारी दी है।
बड़ी खबर, बिहार आने वाले ट्रेनों की बढ़ेगी सुरक्षा, रात की ट्रेनों में तैनात रहेगी आरपीएफ की स्पेशल टीम। जी हां, अगले माह से पर्व त्योहार के शुरू होने को लेकर ट्रेनों में यात्रियों की सुरक्षा के लिए आरपीएफ की ओर से योजना तैयार की गई है। खासकर रात वाले ट्रेनों में आरपीएफ की खास नजर रहेगी। जानकारी के अनुसार दिल्ली व मुंबई से आने वाले अधिकांश प्रमुख ट्रेनों में आरपीएफ की तीन टीम विभिन्न रूटों पर चौकस रहेगी। अगर जरूरत पड़े तो टीम और बढ़ाई जाएगी। इसके अलावा आरपीएफ की महिला बटालियन मेरी सहेली भी यात्रियों की सुरक्षा में मुख्य भूमिका निभाएगी। बिहार में जातीय जनगणना हो ना हो, लेकिन बिहार में जल्द होने वाला है बच्चों का सर्वे, एजुकेशनल स्टेटस की मिलेगी जानकारी। बिहार में जातीय जनगणना को लेकर सियासी मारामारी छिड़ी हुई है, लेकिन जल्द ही सूबे में बच्चों का सर्वे होने वाला है। यह सर्वे पूरे देश में एक साथ होगा। जानकारी के अनुसार छठ के जस्ट बाद 12 नवंबर को बिहार समेत देश भर के स्कूल के बच्चों का राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण का आयोजन होना है। बताया जाता है कि इस सर्वे के दौरान केंद्र सरकार हर राज्य के सरकारी स्कूलों की चार कक्षाओं के बच्चों का सैंपल सर्वे करेगी। इसमें यह पता लगाया जाएगा कि उनकी शैक्षिक उपलब्धि क्या है। विशेष तौर से उम्र और कक्षा के लिहाज से मिलने वाली शिक्षा के लेवल को परखा जाएगा। उसे केंद्र सरकार अपने पैमाने पर कसेगी और रिजल्ट के आधार पर उनके शैक्षिक उन्नयन के लिए राज्य सरकार के साथ मिलकर विशेष प्रयास करेगी। यह सर्वे कक्षा तीन, पाँच, आठ और दस के लिए आयोजित होना है। बड़ी खबर, बिहार बोर्ड ने फिर बढ़ाई मैट्रिक इंटर वार्षिक परीक्षा फॉर्म भरने की लास्ट डेट। जी हां, बिहार बोर्ड ने मैट्रिक और इंटर परीक्षा 2022 के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरने की तारीख 1 अक्टूबर तक बढ़ा दी है। बोर्ड द्वारा अंतिम बार तिथि बढ़ाई गई है। बोर्ड की माने तो छात्र हित में अंतिम बार यह मौका दिया गया है। आपको बता दें कि इसकी अंतिम तिथि 24 सितंबर थी। वहीं जिन छात्रों का ऑनलाइन आवेदन के बाद चालान जमा नहीं हो पाया है, वे 4 अक्टूबर तक चालान जमा कर सकते हैं। साथ ही बिहार बोर्ड के अनुसार इस अवधि के दौरान मूल रजिस्ट्रेशन कार्ड में भी नाम, माता पिता का नाम, फोटो, जन्म तिथि, जाति, धर्म, लिंग और विषय आदि में ऑनलाइन सुधार भी कराया जा सकता है। और अंत की बड़ी खबर, बिहार के सारण में पासपोर्ट सेवा केंद्र की शुरुआत, केंद्रीय मंत्री आर के सिंह ने किया उद्घाटन। जी हां, बिहार में पोस्ट ऑफिस पासपोर्ट सेवा केंद्रों के विस्तार के अगले चरण में सारण जिले के एकमा अनुमंडल मुख्य डाकघर में पोस्ट ऑफिस पासपोर्ट सेवा केंद्र की शुरुआत की गई है। इस सेवा केंद्र का शुभारंभ केंद्रीय विद्युत नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री राजकुमार सिंह ने किया। यह पोस्ट ऑफिस पासपोर्ट सेवा केंद्र बिहार का चौंतीसवां और सारण प्रमंडल का दूसरा पासपोर्ट केंद्र है। बता दें कि केंद्र सरकार की देश के हर लोकसभा में पासपोर्ट केंद्र खोलने की योजना है। पासपोर्ट सेवा केंद्र का उद्घाटन करते हुए आर के सिंह ने कहा कि यह सेवा केंद्र क्षेत्र के लोगों की परेशानी दूर करेगा और इन्हें पासपोर्ट बनाने के लिए कोई जद्दोजहद नहीं करनी पड़ेगी। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि क्या बिहार सरकार को अपने खर्चे से जातीय जनगणना करानी चाहिए या नहीं? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।